फ्रेंड्स, ये देखिए आम की गुठली को हम सीड से किस तरह से ग्रो कर सकते हैं वो आज हम आपको बताएँगे। ये देखिए, ये सीड है जो हम मिट्टी में जब डाल देते हैं तो कुछ पंद्रह या बीस दिनों के बाद इस तरह का शूट निकलता है। ये देखिए, यहाँ से रूट निकलता है और ये जो है ये लीव्स का पोर्शन है और फिर उसके कुछ ही दिनों के बाद ये इस तरह से होता है। ये रूट्स का पोर्शन है, ये नीचे जाएगा और ये ये शूट है, ये ऊपर की साइड में आएगा। और उसके कुछ ही दिनों के बाद ये देखिए, ये इतना ब्लैक कलर के लीव्स आते हैं, ब्राउन कलर के लीव्स आते हैं उसमें, और ये नए लीव्स होते हैं, रूट्स इस नीचे के साइड से ही रहते हैं। और ये फिर उसके बाद उसमें ग्रीन कलर के लीव्स आते हैं, ये देखिए। तो इस तरह से हमारा आम का प्लांट बढ़ता है सीड से। तो आम के प्लांट्स को सीड से आप आसानी से ग्रो कर सकते हो। जितने भी आप सीड्स रखोगे, ग्रो करोगे तो वो आसानी से ग्रो हो जाएगा। आम के सीड से जो प्लांट्स ग्रो होता है उसमें फ्रूटिंग होने के लिए पाँच साल, कम से कम पाँच साल लगते हैं। लेकिन आजकल ग्राफ्टेड प्लांट्स भी आते हैं, तो अगर ग्राफ्टेड प्लांट से हम आम के प्लांट को ग्रो करते हैं तो उसमें फ्रूटिंग बहुत जल्दी होती है। शुरू से ही उसमें फ्रूटिंग फ्लावरिंग होती है। अगर आप ये सीड से जो प्लांट ग्रो करोगे उसमें अगर आप ग्राफ्टिंग करोगे फ्रूटिंग वाले प्लांट्स की स्टेम लेकर, तो इस प्लांट में भी आ, अगले साल से ही फ्रूटिंग हो जाएगी। तो ग्राफ्टिंग कैसे करना है वो हमने आपको आपके साथ वीडियो शेयर किया है, आप हमारे चैनल पर देख सकते हो, या फिर आगे भी चल के हम ग्राफ्टिंग करेंगे तो वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। इस आ, सारे प्लांट्स पर हम ग्राफ्टिंग करने वाले हैं। हमारा जो लड्डू गोपाल आम है बड़ा वाला, उसकी स्टेम की ग्राफ्टिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप भी इस तरह से आम की गुठलियों से प्लांट्स ग्रो कर सकते हो। तो ये देखिए, ये मेरे सारे गुठलियों के प्लांट्स ग्रो किए हुए हैं। इतने सारे अभी मेरे प्लांट्स हो चुके हैं और ये सारे प्लांट्स मैं लगा रही हूँ।